नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel पर जिसका नाम है सिक्योरिटी एंड Safety Knowledge. इस माध्यम से हम अपने सुरक्षा रक्षक भाइयों को सिक्योरिटी एंड सेफ्टी की जानकारी देते हैं और उसके जरिए वो अपना नॉलेज बढ़ा सके और उस नॉलेज को अपने कार्यस्थल पर इस्तेमाल करके अपना विकास कर सके। तो आज का टॉपिक है, आग के प्रकार कितने हैं। टाइप ऑफ फायर। जैसे कि पिछली वीडियो में हमने देखा कि फायर क्या है, फायर किन किन तत्वों से बनी है, चैन रिएक्शन और फायर ट्रायंगल क्या होता है। अब इस वीडियो में हम देखेंगे कि आग के प्रकार कितने होते हैं और उसे कैसे पहचाना जाता है कि वह आग किस श्रेणी में आती है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अब हम देखते हैं कि आग कितने प्रकार की होती है। साधारणतः आग को छह प्रकार में विभाजन किया है, जिसमें पहले आती है क्लास ए फायर, जिसे सॉलिड फायर कहते हैं, क्लास बी फायर, जिसे लिक्विड फायर कहते हैं, क्लास सी फायर, जिसे गैस की फायर कहते हैं, क्लास डी फायर, जिसे मेटल की फायर कहते हैं, और क्लास ई फायर, जिसे इलेक्ट्रिक फायर कहते हैं, और फिर आखिर में है क्लास एफ फायर, जिसे किचन फायर कहते हैं। चलिए अब हम एक एक करके इन सब के बारे में डिटेल में समझते हैं। तो इसमें पहले आती है क्लास ए फायर। इस फायर को सॉलिड फायर या जनरल फायर भी कहते हैं। इसमें कंबस्टेबल मटेरियल आते हैं, जैसे कि प्लास्टिक, पेपर, रबर, लकड़े और कपड़े। इनमें अगर आग लगती है तो उसे क्लास ए फायर की आग कहते हैं। क्लास बी फायर। इस क्लास की फायर में फ्लेमेबल लिक्विड आते हैं और फ्लेमेबल लिक्विड है पेट्रोल, डीजल, ऑयल और पेंट, यह सब फ्लेमेबल लिक्विड में आते हैं। अगर इन सब में आग लगती है तो उसे क्लास बी फायर की आग कहते हैं। Class C fire. Class C fire में फ्लेमेबल गैसेस आते हैं। फ्लेमेबल गैस में C N G, L P G, hydrogen, methane और ब्यूटेन इस प्रकार के सब गैसेस आते हैं और इनमें लगी हुई आग क्लास सी फायर में आती है। क्लास डी फायर। इस आग को धातु की आग कहते हैं।
इस फायर में कंबस्टेबल मेटल आते हैं। इनमें कुछ धातुओं का समावेश होता है, जैसे कि अल्यूमिनियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और टाइटेनियम। अगर इन सब में आग लगती है तो वो क्लास डी फायर में आती है। Class E fire. Class E fire को हम इलेक्ट्रिक फायर के नाम से जानते हैं, जैसे कि किसी ट्रांसफार्मर में आग लगना, कहीं पर शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगना, कंप्यूटर में या किसी जनरेटर में आग लगना। इन सब में लगी आग को क्लास ई फायर मतलब इलेक्ट्रिक फायर कहा जाता है। Class F fire. Class F fire को हम किचन फायर भी कहते हैं। अगर किसी के घर में किचन के कुकिंग ऑयल में आग लग जाती है तो उसे क्लास एफ फायर में वर्गीकरण करते हैं। तो आज हमने इस वीडियो के माध्यम से सीखा आग के प्रकार कितने हैं और आग का वर्गीकरण कैसे किया जाता है। मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जाते जाते आपसे एक निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ इसे लाइक शेयर करना ना भूले।